हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज मैं आपको इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ कि physics में आप इम्प्रूवमेंट कैसे कर सकते हो। मेरे बहुत सारे बच्चे हैं जो बहुत कम नंबर उनके आते थे यार, फाइनली उन्होंने उनतीस और तीस, बीस, बाईस से सीधे एक सौ पचास, एक सौ सत्तर ऐसे नंबर पाए हैं, ठीक है। तो चलो ये कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स है, अगर इनको फॉलो करते हो और इनको कंटिन्यूअस इन पे लगे रहते हो, ऐसा करते हो तो तुम्हारे नंबर ज़रूर इम्प्रूवमेंट होंगे। चलो सबसे पहला स्टेप है, देखो physics, पहली बात जो है physics बायो और केमिस्ट्री की तरह से उसको नहीं लेना है। बायो और केमिस्ट्री की तरह से बहुत सारे बा, जो बायो का जो माइंड सेट होता है कि बहुत सारा पढ़ जाए, बहुत सारा पढ़ जाए, बहुत सारा याद कर जाए तो बहुत सारा न्यूमेरिकल हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। physics में पूरे चैप्टर पढ़ जाओ, दस चैप्टर का दस पढ़ जाओ, फिर भी बहुत सारे बच्चे उनसे एक क्वेश्चन नहीं लगेगा नीट में। एक बच्चा जो चार ही चैप्टर पढ़ के जाता है, लेकिन अगर उस चार चैप्टर से क्वेश्चन आ जाता है तो वो कर लेगा, तो वो physics पढ़ा है और उसका सिलेक्शन पक्का है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ सबसे बड़ी बात है, जो पहला स्टेप है वो है हमें क्लियर योर कॉन्सेप्ट। अब यार तुम्हारे कॉन्सेप्ट कहाँ से क्लियर होंगे? तुम्हारे कॉन्सेप्ट तुम्हें सपने तो आएंगे नहीं, तो ये कहाँ से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा? किसी अनुभवी और एक्सपीरियंस और अच्छे फैकल्टी के पास जाओ और वहाँ से पढ़ाई करो, और वो तुम्हें बेहतर तरीके से जो पढ़ाते हैं उस पर तुम सोचो, उनको अप्लाई करो, उनको प्रैक्टिस करो। ये जो कॉन्सेप्ट होता है physics में, उसका एप्लीकेशन बहुत वास्ट होता है। Concept is like the seed, जो बीज होता है सीड, उसकी तरह से होता है, और जो एप्लीकेशन होता है लाइक ए बनियान ट्री, एक बरगद के पेड़ की तरह होता है, बहुत बड़ा होता है यार, ठीक है। तो ये जो मेन डिफरेंस होता है physics और बायो में इस टाइप से। अब अगर आपके कॉन्सेप्ट बेहतर तरीके से क्लियर हो गए, आप कॉन्फिडेंट हो, तो आप एमसीक्यू प्रैक्टिस करो। एमसीक्यू ऐसा नहीं है पहले आईआईटी या नीट का ही क्वेश्चन लगाने लगो यार, ऐसा बिल्कुल नहीं है। नीट के क्वेश्चन या आईआईटी क्वेश्चन लगाओ, कॉन्फिडेंस जीरो हो जाएगा, होगा नहीं, फ्रस्ट्रेट हो जाओगे, सब्जेक्ट से दूर चले जाओगे। जो कॉन्सेप्ट पढ़े हो पहले उस फार्मूले को अप्लाई तो करना सीखो, बेसिक क्वेश्चन करो, पंद्रह बीस बेसिक क्वेश्चन कर लो, फिर थोड़ा सा लेवल बढ़ाओ, फिर लेवल बढ़ाओ, फिर अच्छे लेवल का क्वेश्चन करो, और more and more MCQ, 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 है ना। जैसे मूवी था ना डर्टी इंटरटेनमेंट इंटरटेनमेंट इंटरटेनमेंट, वैसे ही तुम्हें जब एग्ज़ाम में बैठो, नीट या जेई का जब एग्ज़ाम हो दो, जेई मेंस का एडवांस में तो ऐसा नहीं लगता कि हर एक क्वेश्चन किया हुआ है, पर मेंस और नीट का अगर एग्ज़ाम दो तो तुम्हें ऐसा फील आना चाहिए अंदर कि यार ये कोई तो नया क्वेश्चन नहीं है, ये कहीं ना कहीं mock test, test paper, test series, module में कहीं ना कहीं तो था ही यार, ना यार, समझ रहे हो? क्योंकि अगर नया क्वेश्चन आ गया ना और तुम वहाँ ट्राई करना स्टार्ट किए तो तुम फिनिश हो जाओगे, ठीक है। नया क्वेश्चन को ट्राई तुम्हें पढ़ के लग जाना चाहिए कि ये मेरे से होगा या नहीं होगा। अगर जैसे क्वेश्चन पढ़े और अंदर लॉजिक लगा लिए कि हाँ यार ऐसा किया हूँ, इसको मैं कर ले जाऊँगा, तो तुरंत वहाँ उसको कर ले जाओ। ट्राई नहीं करना एग्जाम में, एक स्टेप में क्वेश्चन निकल जाना चाहिए। तीसरा जो है चैप्टर, कोई भी चैप्टर एग्जाम में छोड़ के नहीं जाना यार, कोई भी चैप्टर एग्जाम में छोड़ के नहीं जाना है। हमेशा याद रखो जो क्वेश्चन पेपर डिजाइन होता है वो तीन पार्ट में डिजाइन होता है, इजी, एवरेज और डिफिकल्ट। इजी और एवरेज से सिलेक्शन हो जाता है, डिफिकल्ट वो बच्चा करता है जो अंडर हंड्रेड लाता है या सात सौ बीस में से सात सौ बीस लाता है या तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ लाता है। तो हमें एवरेज और इजी, क्या पता जो तुम छोड़ के गए वो इजी सेक्शन से उसे क्वेश्चन पूछ दिया, ठीक है, क्या पता जो, जो तुम छोड़ के गए उसे दो क्वेश्चन पूछ दिया। तो कुछ चैप्टर क्यों छोड़ेंगे यार, इतना मतलब कोई नहीं छोड़ता है, तो सारे चैप्टर पढ़ डालो, ठीक है। ये होता है कुछ चैप्टर स्ट्रांग होते हैं, किसी के कुछ वीक होते हैं, तो जो वीक है उन पे काम करो, ठीक है ना, समझ रहे हैं। चलो नेक्स्ट है follow the good faculty notes. अब जो फैकल्टी जिस इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो, जहाँ से जुड़े हुए हो, ऑनलाइन ऑफलाइन जहाँ से भी जुड़े हुए, उनकी बातें सुनो, उनकी बातों को अपने लैंग्वेज में अपने नोट्स में कन्वर्ट करके लिखो, ठीक है। और वो जो नोट्स है जब तुम अपने हाथ से हैंड रिटन लिखोगे तो वो एक बहुत ही उसमें कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, एक कॉन्सेप्चुअल क्लियरिटी आएगी, एक अनुभव होगा, और वो तुम्हें नोट्स बहुत अच्छा भी लगेगा देखने में, तुम्हें अंदर से खुशी भी होगी यार इसका नोट्स मेरा अच्छा है। तो ये जो चीज़ है उसको बार बार पढ़ोगे तो कॉन्सेप्ट मन में बैठ जाएगा, चीज़ों को लॉजिकली समझ करके याद कर जाना है, ऐसा नहीं कि सब बिना समझे रट जाना याद कर लेना, ठीक है। और रटना भी है, समझना भी है, समझ के अच्छे से जो चीज़ याद करने वाला याद कर जाएंगे, ठीक है। चलो अब इसके बाद आता है शॉर्ट नोट। शॉर्ट नोट बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होता है ये, ठीक है। मान लो तुम इलेक्ट्रोस्टेट को बीस पेज में नोट्स बना लेते हो, ट्वेंटी पेज में अगर हमने नोट्स बना लिया तो शॉर्ट नोट को एक या दो पेज में, तीन पेज में बना लो। ये क्या होता है, जब हम टेस्ट देते हैं, मॉक टेस्ट देते हैं, तो वो शॉर्ट नोट काम आता है, क्योंकि क्विक टाइम में सब कुछ कवर हो जाता है। इसको इसमें वो पॉइंट रखो, ज़्यादातर वो पॉइंट रखो जो डिफिकल्ट होते हैं, जो तुम्हें भूलते हैं, ठीक है। और क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी वहीं से होती है जो तुम छोड़ के गए हो, ठीक है। ये मतलब जो जो बच्चे भूलते हैं वहाँ से क्वेश्चन आती है, वो एग्जामिनर समझता है कि बच्चा इस फॉर्मूले को भूल जाएगा। जैसे मान लो electric potential due to sphere inside, ठीक है, तो ये फार्मूला जनरली किसी को याद नहीं रहता, तो इसमें क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, इस टाइप के जो बच्चे बोलते हैं उस पर आने के चांस बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि ये एग्जाम है बच्चों को रिजेक्शन का, ना कि सिलेक्शन का। फोर्टी फाइव थाउजेंड अगर मान लो forty five thousand M B B S में गवर्नमेंट सीट है मान लो, तो पंद्रह लाख में से यार बाकी बच्चों को अगर हमें मुझे निकालना है तो मुझे कुछ ऐसा पेपर डिजाइन करना पड़ेगा कि बाकी फिल्टर हो जाए। सोच के देखो ना, एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से कितना डिफिकल्ट प्रोसेस होगा। अपने चेयर बदल के देखो ना, एग्जामिनर के चेयर पे बैठ के सोचो कि वो क्या सोचता होगा, ठीक है। तो वो जो चीज़ है वो <clears throat> शॉर्ट नोट में अच्छे अच्छे पॉइंट्स कवर हो जाएंगे, क्विक कवर होंगे और जल्दी तुम्हें एग्जाम टाइम में काम आएगा। चलो previous year question इसके बाद आता है, ठीक है। ये जो मेरा चैनल है, इस चैनल का मकसद ही यही है कि बहुत सारे previous year, मतलब लगभग सभी नीट और जेई और जेई एडवांस के सभी previous year question मैं इस पर डाल दूँ, क्योंकि वो मेरे अपने मेहनत के solution है यार। बहुत सारे solution अभी जो मैं हार्ड वर्क कर रहा हूँ, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होता है, बहुत सारे बुक में गलत रहेगा, उसको मैं सही करके अपलोड किया हूँ यार। ये ऐसा लोग क्वेश्चन क्यों नहीं डालते हैं, क्योंकि यार उनके solution लोग कॉपी कर लेंगे। कोई बात नहीं, कॉपी कर लें यार, कर लें, ठीक है। बट ये है कि तुम जुड़े रहो और इस पर नीट के अभी मेरा सीरीज नीट वाला चल रहा, उसको देखो, वहाँ से कोई भी दिक्कत आता है तो कमेंट भी करो और मेरे से जुड़े रहो यार। तो previous year question अगर आपसे हो रहे हैं तो आपके प्रिपरेशन अच्छे खासे हो चुके हैं और उनको और हाई लेवल तक लेके जाओ। रेगुलर मॉक टेस्ट तो देखो, previous year question करने से क्या होता है, हमें क्वेश्चन का पैटर्न पता चलता है, क्वेश्चन का लेवल पता चलता है, किस एरिया किस एरिया से क्वेश्चन पूछा गया है उससे पता चलता है, ये सारी चीज़ें। और मॉक टेस्ट देने से पता चलता है कि हमारी लेवल ऑफ प्रिपरेशन कितना है, किस टाइप, अगर कोई क्वेश्चन गलत हुआ तो क्यों गलत हुआ, क्या वो कैलकुलेशन गलत है, क्या कंसेप्चुअल गलत एरर है, क्या मैनुअल मिस्टेक है, क्यों, क्या मैं पागल हो गया था। तो ये इस टाइप से जो है उस कमी को दूर करो। और जब आ, जो कोई क्वेश्चन गलत हुआ, क्यों क्वेश्चन गलत हुआ, उस चीज़ को सोचो, उस कमी को दूर करके आगे बढ़ो, ठीक है। चलो अब टाइम मैनेजमेंट, ये जो है टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब हम कोई भी टेस्ट पेपर देते हैं, मॉक टेस्ट पेपर देते हैं या नीट या जेई का एग्जाम देते हैं, तो टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। बहुत सारे बच्चे जब एग्जाम देके आ रहे आते हैं, मेरे से पूछते हैं सर ये क्वेश्चन तो बहुत ईजी था, ओ माई गॉड मेरे से छूट गया सर। तो मैं यही बोलता हूँ कि यार एग्ज़ाम क्या उसको छोड़ने गए थे कि करने गए थे? तो कहते नहीं नहीं सर छोड़ने तो नहीं गए थे पर छूट गया। अरे छूट कैसे जाएगा मेरे भाई यार, छूट कैसे गया, ठीक है। तो ये तो वो जो टाइम इसका वहाँ क्या बात हुआ, क्वेश्चन भी आ रहा था, तैयारी भी किए थे सब, तो किस खुशी में उसको छोड़ के चले आए। तो यहाँ lack of time management, time management की कमी दिख रही है, ठीक है। टाइम मैनेजमेंट मान लो मैं अगर मैं physics में बात करूँ तो physics में 45 क्वेश्चन है, अगर 45 क्वेश्चन है ये, तो 45 क्वेश्चन में से physics में 45 मिनट्स में 45 क्वेश्चन जनरली नहीं होता है, आ, वो, वो कोई सुपरमैन नहीं हो तो 45, तो जो physics में जो टाइम है वो ज़्यादा चाहिए आप लगभग एक घंटे टाइम रखो। और वो 15 मिनट कहाँ से लेके आओगे, 7.5 मिनट, 7.5 physics केमिस्ट्री और बायो से निकाल के लेके आओ। बायो और केमिस्ट्री ज़्यादातर क्वेश्चन थ्योरेटिकल होते हैं, उनको जल्दी से निपटा दो। physics में भी थ्योरेटिकल आता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि वो ईजी होता है यार, समझ रहे हो ना। तो जो है 45 मिनट्स से ज़्यादा टाइम लेके आओ फिजिक्स और केमिस्ट्री से, वो यहाँ लगाओ और ज़्यादा से ज़्यादा फिजिक्स के क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। हमेशा याद रखो इजी और एवरेज और डिफ़िकल्ट, इजी वाले सेक्शन पहले करो, फिर एवरेज वाले करो, फिर डिफ़िकल्ट वाले करो। तुम्हें पढ़ के लग जाएगा कि डिफ़िकल्ट है और उसे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। वहाँ ट्राई नहीं करना, ट्राई करोगे तो वो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। मान लो मैंने कोई क्वेश्चन किया, जल्दी जल्दी फटाफट सॉल्व कर दिया और आंसर नहीं आया, तो एग्जाम में क्या होगा, बीपी बढ़ जाएगी, ठीक है, नर्वसनेस बढ़ जाएगा, घबराहट बढ़ जाएगा उसमें। और ज़्यादा जो क्वेश्चन एक मिनट में होना था उसको मैंने दोबारा ट्राई करके दो मिनट लगा दिया, दो मिनट लगा दिए, दूसरी बार चांस होने के जो प्रोबेबिलिटी है बहुत कम घट जाती है। फिर तीन मिनट लगा दिए, फिर क्या करोगे, उसको छोड़ के आगे बढ़ जाओगे। तो जो एक मिनट में होना था उसको चार मिनट ले लिए, उसे बीपी, टेंशन, ब्लड प्रेशर सब बढ़ गया और वो जो है वो नर्वसनेस बढ़ गया, पूरा ओवरऑल हौच पौच हो गया, ठीक है। तो तुम्हें ट्राई नहीं करना, पढ़ के लग जाना चाहिए कि तुम्हें होगा या नहीं होगा। चलो लास्ट में ये बताता हूँ तुम्हें, मतलब कॉन्फिडेंट रहो, डरो नहीं है। जितना ज़्यादा डरोगे उतनी ज़्यादा चीज़ें भूलेंगी, ठीक है, ये साइकोलॉजिकल में। पर ऐसा भी नहीं है कि ओवर कॉन्फिडेंट और डरो ही नहीं मेरे भाई, वाह फोड़ के आऊँगा सात सौ बीस में से सात सौ बीस, ऐसा वैसा नहीं यार, ठीक है। तो ये जो ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना है, बहुत ज़्यादा डरना नहीं है, नॉर्मल है नर्वसनेस थोड़ा बहुत नॉर्मल है, ठीक है। जैसे शादी होती है तो थोड़ा बहुत नर्वसनेस दूल्हा दुल्हन की बढ़ जाती है, ऐसा होता है, जब ऐसा पहले कभी हुआ ही नहीं यार। तो उसी तरह से ना एग्ज़ाम में डरो नहीं यार, ठीक है। मॉक टेस्ट दो, यहाँ पर मॉक टेस्ट दो, तो ये वाला चीज़, तो उससे क्या है, कॉन्फिडेंस डेवलप होगा। तो कॉन्फिडेंट रहो, एनर्जेटिक रहो, मोटिवेटेड रहो और मेरे साथ जुड़े रहो। और मैं नीट और जेई के बहुत सारे क्वेश्चन एडवांस लेवल के सारे अपलोड करूंगा, बट थोड़ा टाइम कम मिलता है और मुझे सपोर्ट करो, क्वेश्चन अच्छा लगता है, मेरे सोल्यूशन अच्छे लगते हैं तो उनको दोस्तों के साथ शेयर करो, अकेले नहीं देख के टॉप कर जाओ। तो बहुत ज़्यादा अपना ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो। Thank you for watching this video.